असलाम अलेकुम आइम मुहम्मद हसान हाश्मी और आज हम जिस टापिक को डिसकस करने जा रहे हैं यह है लेंग्विज ट्रांसलेटर इस टापिक को समझाने से पहले मैं बाद फोड़ी सी एक्जेंपल से शुरू करता हूं बिलफर्स आप समझें के मुझे फ्रांसी सी जुबान आती है और आपको फ्रांसी सी जुबान नहीं आती तो मैंने अपनी बात आप तक पहुंचानी है इस बात को आप तक पहुंचाने के लिए मुझे दर्मयान में कोई एक ऐसा सोर्स चाहिए जिसकी वज़ासे मैं अपनी बात आपको समझा सकूँ और अगर आपने भी मुझसे बात करनी है तो आप भी दरमयान में कोई ऐसा source चाहेंगे जिसके वज़ासे आप उर्दू जबान से मेरे साथ फ्रांसिसी जबान तक message को पहुंचा सकें हम दोनों को जो दरमयान में way of interaction है वो required है और computer में भी almost जब हम एक language से दूसरी language या अपनी बात जो हम computer या machine तक पहुंचाना चाते हैं उस मकसद के लिए हमें दरमयान में एक ऐसा program required होता है जिसको हम language translator के नाम से represent करते हैं जो हमारी बात machine को समझाता है और machine की बात वो हमें समझाता है सो हम इसको language translator के नाम से represent करते हैं और हम इसको language processor के नाम से भी represent कर सकते हैं अब इसकी definition में आपको बताता हूँ It is a system software that converts the code written in high-level language or assembly language into computer understandable form हमारी पास एक ऐसा system software होता है जो high-level language के code को assembly language के code के अंदर convert करता है ताके machine उसे directly understand कर सके और understand करने के बाद उसके जरीए से जो operation हमने machine को दी होते हैं वो उनको perform कर सके यहाँ एक बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ जरूरी समझता हूँ वो यह याद रिखिएगा हर computer का अपना translator होता है अब उसके बाद हम थोड़ी सी बात करते हैं कि machine उस program को जो binary farm के अंदर होता है वो कैसे समझ लेती है हमने जैसे शुरू में example से मैंने इस चीज़ का आगास किया था मैं फ्रांसी सी जुबान जानता हूं और फ्रांसी सी जुबान का message मैं अपने translator को दूंगा वो translator आपकी जुबान में उस message को convert करेगा उर्दू जुबान में आपको उसकी बात समझ आ जाएगी आपने direct जो फ्रांसीसी जुबान के अंदर मेरा message था उसको perceive नहीं किया इसका मतलब है कि translator ने आपको वो बात समझा दिये अब आप उर्दू जुबान में कोई message translator को बताते हैं तो translator उस message को मुझ तक फ्रांसीसी जुबान के अंदर convert करके वो मुझे बता देता है इसका मतलब है जो दर्मयान वाला role play किया वो सिरफ और सिरफ एक language को दूसरी language में convert करना और message को असान फहम बनाना है computer can only understand machine code यह हम शुरू में ही part 1 में भी इसको discuss किया था अब दुबारा फिर हमें इस चीज के मतलब awareness है कि computer को सिरफ एक ही जुबान आती है और वो zeros or ones की farm में होती है so a code written in high-level language or assembly language cannot be run directly on the computer एक ऐसा code जो high-level language के अंदर लिखा होता है या assembly language के अंदर वो machine के उपर directly कभी भी execute नहीं हो सकता it must be converted into machine code उसे लाजमी तोर पे हमने machine language के अंदर या zero ones की farm के अंदर convert करना है तब वो उसे execute करता है otherwise वो उसको execute हर्गिस नहीं कर सकता इस मकसद के लिए हमें जो translators हमारे पास दस्तियाब होते हैं उनमें पहले नंबर के है compiler जो सबसे frequent और सबसे ज्यादा इस्तमाल होता है उसके इलावा interpreter और उसके इलावा assembler ये तीन तरह के translators हैं जो market में इस्तमाल होते हैं हम one after one in computer discussion करेंगे सबसे पहले screen के उपर आपको compiler की definition भी नजर आ रही होगी हम सबसे पहले इसको discuss करते हैं ये एक ऐसा system program है जो high level language के module को convert करता है into the form of zeros and ones लेकिन इसमें एक जो key feature है वो ये कि इसने सारे का सारा program एक ही वक्त में convert करना होता है मैं इसकी मिसाल आपको देता हूँ जहां से आपको बात समझना आपके लिए असान हो जाएगा आप बच्पन में जब कोई भी question math का साल किया करते थे और आप teacher के पास लेके जाये करते थे तो teacher A की नजर में उस सारे के सारे question को देखने के बाद आपको बता देता था कि ये ठीक है ये गलत है अगर वो गलत होता था तो वो pencil के साथ उसको mark कर दिया करता था कि यहां यहां पर problems हैं इन problems को ठीक करके मेरे पास लेके हो वो जो teacher role play कर रहे थे वो compiler का था क्योंकि एक ही वक्त में सारे का सारा code था, module था उसको test किया और test करने के बाद देखा कि कहां पर problems हैं उन problems को tackle करने के लिए आप लोगों को दुबारा से program को लिखने के लिए कहा गया यही काम compiler ने programmer से करवाना होता है जो program लिखा जाता है high level language code के अंदर हम उसे source program यह source code के नाम से भी present करते हैं याद रिखेगा machine कभी भी source code को directly ना तो understand कर सकती है ना ही उसके अंदर लिखेगे program को as it is result के तोर पे screen के उपर display भी करवा सकती है इस मकसद के लिए हमें मुख्लिफ तरह की जो compiler के जरीए से working है उसको establish करना पड़ता है अब diagram आपको एक screen के उपर निजर आ रही होगी उसमें अगर आप देखें तो आप लोगों को theme बहतर तरीके से समझाने कि उसमें कोशिश की गई है source code हमने compiler को दिया compiler ने उस पूरे के पूरे प्रोग्राम को object farm के अंदर convert कर दिया zeros and ones की farm में convert कर दिया अगर दर्मियान में syntax error मुझूद नहीं थे तो अगर दर्मियान में syntax error आ जाते हैं तो कभी भी object file या object program नहीं बनेगा compiler उसको आप लोगों को दुबारा कहेगा कि इसमें यह problems है इनको दुबारा से आप खतम करें और दुबारा से program लिखें और उसके बाद दुबारा से compile करें and so on so forth this process works until the errors are removed अब इसके बाद अगर हम बात करें examples की तो जो language हम इस course में discuss करने जा रहें उसके लिए हमें दो तरह के compilers market में आम तोर पे available मिलते हैं उनमें Turbo C++ है Dev C++ है उसके लावा भी online compilers available है लेकिन हम उन compilers की बात नहीं करते हैं जो most popular compilers है वो Turbo और Dev हैं आप लोगों के syllabus में Turbo के compiler की installation वो सारी-सारी mention है हम इंशाला उसको lecture में discuss भी करेंगे लेकिन मैं आपको recommend करूंगा कि आप लोग Dev का compiler यूज करें क्योंकि आगे चलके जब आप लोगों ने बैचलर्स या मास्टर में जाना है तो वहां पर आम तोर पर Dev इस्तमाल किया जाता है इसके बाद हम बात करते हैं हमारा जो अगला translator है that is interpreter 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 क्या चीज होती है यह एक ऐसा program है system level program है जो एक ही statement को machine farm के अंदर convert करता है यह compiler की तरह नहीं होता कि एक सारे program को convert कर दिया और उसके बाद object file generate कर दी बलकि इसने सिरफ एक वक्त में एक statement को execute करना होता है और अगर उस statement में कोई problem नहीं है अगली किसी line की तरफ उसको नहीं लेके जाता अब अगर हम इसकी definition discuss करें सकरीन के उपर आपको वह नजर भी आ रही होगी it is a program that converts one statement of a program into machine at one time एक वक्त में सिरफ एक statement इसने convert करनी होती है अगर उसमें कोई problem नहीं आती तो हम अगली statement में जा सकते हैं लेकिन अगर problem आ जाती है तो हम उस statement को जब तक ठीक नहीं करते interpreter हमें आगे further proceed करने की permission वह नहीं देगा अब इसकी मिसाल भी मैं आपको यहां वाज़े कर देता हूँ ताकि आप लोगों के लिए इसको समझना असान हो जाए interpreter की तरह ही interpreter में आप जब कोई lesson प्रिपेर करते हैं तो उस वकत आप लोगों ने सिरफ और सिरफ एक line एक वकत में याद करना होती है अगर उस line में आपको कोई मुश्किल दरपेश नहीं होती तो वह line आप लोगों को बहसानी जहन में भी बैठ जाती है और आप लोगों के लिए उस line को याद करना भी असान होता है अब interpreter में यह quality है कि इसमें errors को find out करना यह असान होता है लेकिन इसका जो disadvantage है वो यह कि यह compiler की तरह बहुत ज़्यादा efficient नहीं है इसकी working वह compiler की तरह नहीं होती आपको एक diagram नजर आ रही होगी जिसमें दिखाया गया है कि यह जो source program है वो line by line execute होता है interpreter की वज़ा से और अगर दर्मयान में कोई भी problem आ जाती है तो उसी line की तरफ हम return होंगे हम अगली line की तरफ move नहीं करेंगे और साथ-साथ जिस line को interpreter interpret करता है उसके object program या object file बनती है और object file बनने के साथ-साथ output generate होना शुरू हो जाती है यह उससे ज्यादा performance के इतबार से बहतर है लेकिन जो speed की अगर हम बात करें तो compiler is more efficient इसके बाद हम बात करते हैं assembler की assembler तीसरी तरह का एक language translator या processor है यह एक ऐसा program है जो high-level language के code को यह एक ऐसी language होती है जो CPU में जो registers होते हैं उसमें काम करने के लिए या working plan प्रिपेर करने के लिए इस्तमाल होती है सिरफ दुनिया की एक जुबान जिसको हम assembly language कहते हैं उसके code को binary farm के अंदर convert करने के लिए हमें assembler के जुरुत पेश आती है आपको एक diagram screen के ओपर नजर आ रही होगी आप उसको पहले देख लें assembly language के program को assembler की वज़ा से object farm के अंदर convert किया जाता है machine मैं पहले बता चुका हो हलांके assembly language low-level language है लेकिन still जो computer है वो सिरफ zeros or ones की farm को समझता है वो इसके लावा किसी भी जुबान को नहीं समझता so object program जो assembler की वज़ा से convert हो चुका जो assembly language में लिखा था यह काम करना assembler की responsibilities में शामिल है अगर दर्मयान में कोई rules violate नहीं होते कोई problems नहीं आती तो तब object program बनता है अगर दर्मयान में कोई violation rules आ जाए तो फिर दुबारा से assembly language के program को लिखने की जुरुण पेश आती है आज के लिए फिर वक्त इतना ही अपना ख्याल रखियेगा मुलाकात होगी इंशाला अगले lecture में अल्ला हाफिस